परिचय और अपने जीवन पर उनके प्रभावों के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वायु प्रदूशन, इसके स्रोत, इसके हानिकारक प्रभाव और इसकी रोक्थान की व्याख्या करना ओजोन परत के अवक्षय की व्याख्या करना ग्रीन हाउस प्रभाव का वर्णन करना अमल वर्षा के निर्मान की व्याख्या करना वायु प्रदूशन हमारे जीवन के लिए वायु अतियावर्शक है लेकिन दिन प्रति दिन वायू में उपस्थित अवान्चित पदार्थों के कारण यह प्रदूशित होती जा रही है अब आप जानना चाहेंगे कि ये पदार्थ कहां से आते हैं ये तब अवमुक्त होते हैं जब वाहनों, कारखानों, बिजली संयंत्रों इत्यादी में इन्धन चलता है और उन्हें गैसी अपशिष्टों में बदल देता है वायू प्रदूशक और उनके स्रोथ कौन से पदार्थ वायू को प्रदूशित करते हैं कार्बन डायॉक्साइड, सल्फर डायॉक्साइड, नाइट्रोजन ओक्साइड और कार्बन मुनोक्साइड जैसी विशैली गैसें ये गैसें प्रायह ट्रक वबस जैसे वाहनों के इंजनों से अवमुक्त होती है कभी कभी वे प्राकृतिक स्रोतों जैसे जंगल में लगी आग या ज्वाला मुखिय विस्फोर्ट से उठने वाले धुएं और धूल से निकलती है ये गैसे स्वस्थ व्यक्ति को बीमार तथा बीमार व्यक्ति को और गंभीर बना सकती है ये आपकी आँखों वो गले को प्रभावित करती है कुछ मामलों में ये आपके फिपणों को स्थाई रूप से हानी पहुचा सकती है और यहां तक की कैंसर का कारण भी बन सकती है क्या आपने धूमकुहा यानि धुन्द जैसा काला धुआ के बारे में सुना है धूमकुहा धुएं और कुहरे यानि धुन्द से बना होता है धुआ सामान्य रूप से नाइट्रुजन के आकसाइड तथा अन्यवायू प्रदूशकों से बना होता है धूमकुहा के कारण बच्चों में अस्थमा, खासी और तेज सास चलने जैसी श्वसंचंबंधी समस्याएं हो जाती है ओजोन परत का अवक्षय आईए ओजोन परत के बारे में जाने ओजोन परत, ओजोन गैस से बनी वह परत है, जो पृत्वी के वायू मंडल के उपर स्थित है इसकी क्या भूमिका है? यह सूरज की हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है एर कंडिशनर, रेफ्रिजरेटर और अगनी शामक यंत्र वायू मंडल में क्लोरो-फ्लोरो कार्बन अवमुक्त करते हैं और ओजोन परत में छेद करते हैं CFC एक अन्य प्रकार के वायू प्रदूशक है हम ओजोन परत के होल में कमी करने हैं तो क्या कर सकते हैं? हमें ओजोन परत को अवक्षय से रोकने के लिए CFC की तुलना में कम घानिकारक पदार्थों का इस्तेमाल करना चाहिए अमल वर्षा ये चित्र New York स्थित Statue of Liberty और आगरा स्थित ताजमहल के हैं ये अमल वर्षा से अत्यधिक प्रभावित हैं क्या आप अमल वर्षा के कारणों को जानते हैं? उद्योग व वाहन वायुमंडल में सल्फर डायोकसाइड और नाइट्रिक ऑकसाइड जैसी विशैली गैसें अवमुक्त करते हैं ये गैसें वायुमंडल में उपस्थित जलवाश्प से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अमल वन नाइट्रिक अमल बनाती हैं जो अमल वर्षा के रूप में प्रित्वी बर गिरती हैं अमल वर्षा में कैसे कमी की जा सकती है कम्प्रेस्ट नाचुरल गैस यानी CNG और लिक्विड पेट्रोलियम गैस यानी LPG जैसे स्वच इंधनों के प्रयोग से अमल वर्षा में कमी की जा सकती है ग्रीन हाउस प्रभाव बहुत ठंड है इससे पौधे नश्ट हो सकते हैं क्या तुम्हें पता है कि इन पौधों को अध्यदिक ठंड से बचाने के उपाई किये जा सकते हैं क्या उपाई किये जा सकते हैं हम उन्हें बचाने के लिए ग्रीन हाउस प्रभाव का इस्तेमाल कर सकते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव वह क्या होता है। इस घर को देखें। उसमें अनेक काच पट यानी काच की खिडकियों जैसी आकृतियां हैं। इसे क्रीन हाउस कहा जाता है। जब सूर्य की किरणे इस घर पर पढ़ती हैं, भीतर की वायू को गर्म कर देती है। यह गर्म वायू भीतर के तापमान को पर्याप्त गर्म कर देती हैं और पौधों के उगने के लिए वातावरण को आर्द्र कर देती हैं। इसी प्रकार वायू मंडल में उपस्थित कार्बन डायोकसाइड, मीथेन और नाइट्रस ओकसाइड जैसी गैसें काच पट जैसा का जब धूप का विकिरण हमारे वायू मंडल पर पहुचता है, तो कुछ किरणे परावर्तित होकर अंतरिक्ष में वापस चली जाती हैं, और कुछ किरणे ग्रीन हाउस गैसों में प्रगहित कर ली जाती हैं, जिसके कारण पृत्वी के वायू मंडल के तापमान में ग्लोबल वॉर्मिंग जिसके कारण समुद्रों के जलस्तर में बढ़ोत्री हो जाएगी और नीचले क्षेत्रों में बाढ़ आ जाएगी, यह स्थिती वहां रहने वाले लोगों, जीवजन्तूं और वनस्पतियों के लिए भयंकर रूप से हानिकारक हो सकती है, वायू प्रदूशन की रोख थाम के लिए क्या किया जाना चाहिए? छात्रों, क्या आप बता सकते हैं कि हमें वायू प्रदूशन में कमी करने के लिए क्या करना चाहिए? वायू प्रदूशन रोकने के अनेक उपाई हैं, जिन्हें हम अपना सकते हैं। हम स्वच इंधन, जैसे की CNG, LPG और सीसा रहित पेट्रोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम जीवाश्म इंधन के बजाए सौर उर्जा, जलशक्ती और वायू उर्जा का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम व्रिक्षा रोपन भी कर सकते हैं। सूखे पत्तों को जलाने के बजाए हम उनसे कमपोस्ट खाद बना सकते हैं। कम दूरी तक आने जाने के लिए हम अधिक से अधिक पैदल चल सकते हैं। मोटर साइकिलों के स्थान पर साइकिलें इस्तेमाल कर सकते हैं। तथा लोग परिवहन के साधनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं अवांचित पदार्थों द्वारा वायू का दूशित हो जाना ही वायू प्रदूशन कहलाता है जो पदार्थ वायू को दूशित करते हैं उन्हें वायू प्रदूशक कहा जाता है Carbon Monoxide, Nitrogen Oxide, Carbon Dioxide, Methane और Sulfur Dioxide प्रमुख वायो प्रदूशक है Global Warming का कारण Carbon Dioxide जैसी Greenhouse गैसों के स्तर में बढ़ोतरी है